सब्सक्राइब को और सारे लेटेस्ट अपडेट के लिए आप बेल आइकन पे क्लिक किजिए हलो फ्रेंड्स वल्कम बैक टो मैं चैनल तुम बिले टेक्स सिलिशन मैं हूँ आपका दोस्ट और होस्ट आशिस तुम बिले आमे एक बार फिर आप सब के सामने हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ एक नए टॉपिक के साथ जैसा कि आप जानते हैं कि अभी मैं MS Excel का सीरी चैनल ऑडम मैं अद निलग जानते है तो आज का टोपी के दोस्तों इस हो यह जो ऊसके सब्सक्राइन ह souvent हुआ और बाले में HOLFERS सारी चीज़े आपको डीटेल में बताऊंगा और उससे पहले मैं आप लोग यह बता दू अगर आप लोगों ने मेरा पिछले वीडियो नहीं देखाया तो वो पिछले वीडियो का लिंक आपको मेरे आई बटन पर मिल जाएगा और अगर आप लोगों ने मेरा कोई भी इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो प्लीज इस वीडियो का आप पूरे अन तक देखिएगा ताकि आप लोग पूरी अच्छी तरह से इंसर्ट को कैसे यूज कर सकते आप उसको बारे में सीख सकें और दोस्तों अगर आप लोग आगे की वीडियो को भी देखना चाहते ह प्लीक कर देखिए ताकि जब भी में वीडियो डालो तो उसका नोडिफिकेसन आप लोग मिल जाए तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं कि सबसे पहले, हम EXELE open कर लेते है तो यहाँ से मैं EXELE TYPE करता ह हूं यह ENTERM हरता हूं तो यह petitD akan अधर अधर जासके छूप होचुक है तो आज जो तौफिक है उसके साम सांद इन्सेट पे वर्क करेंगे तो इसमें सबसे पहला जो option है वो है tables, tables में क्या है pivot table तो इस pivot table को कैसे use करते हैं इसके बारे में अगर मैं आप लोगो बताओ तो उसके लिए सबसे पहले एक table का जरूत होगा तो चली एक table open कर लेता हूँ, मैंने इसके लिए already एक table बना कर रखा हुआ है तो इसको open में जाते हैं, यह sales का एक table है मैंने इसको बना कर रखा, यह देखे, यह एक table है मैंने already बनाया हुआ, तो इसके जरी मैं बताओंगा कि यह pivot table कैसे work करता है ठीक है, actually pivot table होता क्या है, pivot table actually एक तरह का table है, जिसमें आप अलग-अलग तरह केसे, बतब category wise आप इसको table को अलग-अलग category में divide कर सकते हैं तो कैसे होता है, यह practically मैं जब बताओंगा तो आप लोगो समझ भाएगा, तो सबसे पहले यह जो total price है मैं इसका calculate कर लेता हूँ, तो यह जैसे इन दोनों को multiply करना होगा, तो इस पे click किजिए, यहाँ पे home page जैसा है, यह equation करते हैं, तो इसमें क्या होगा, यहाँ पे plus के ज होता है था, यहाँ पे इसको click करके इसको खीज देंगे, तो यह multiply का सभी, सभी का सभी data पर यह apply हो चुका है, ठीक है, सारे के सारे यह हमारा total price निकली है, ठीक है, तो अब मैं आपको बताओंगा कि यह pivot table हम कैसे use कर सकते हैं, उसके लिए सबसे पहले हम पूरे table को select करेंग यह जैसे select हो गया, इसके बाद हम pivot table पे click करेंगे, तो इसमें क्या हो गया, यह range जो है, अपने आप select हो जाएगा, फिर आप इसमें क्या option यह range देना पड़ता है, कि कहां से कहां तक कर लिए आपको pivot table बनाना है, next है कि यह क्या आप चाहते हो कि existing worksheet मतलब इसी worksheet पे इसी पे अगर आप करना चाहते हो, existing यहाँ select करो तो यहाँ पे आ जाएगा, तो यह कहां यह थोड़ा बड़ा table बनेगा, तो इसी लिए मैं चाहता हूँ कि एक नया sheet पे करेंगे, तो इसके लिए आप new worksheet ले ले लेते हैं, तो इस पे ok करेंगे, तो इक pivot table create हो जाएगा, ठीक है, त इसके लिए, new location, एक second, फिर से इसको select करके pivot table पे लेके जाते हैं, new worksheet करते हैं, ok करते हैं, यह देखे, यह एक नया worksheet, यह देखे, sheet 2 आ गया, ठीक है, तो sheet 2 में हमारा यह table होगा, तो इसके लिए क्या होता है, यह देखे, different different category, यह जैसे bike name, जो भी हमारा heading था, bike name था, month था, unit कितना price था, total price, ठीक है, तो यह सारा जैसे हमारा heading यहाँ पर आ गया, ठीक है, तो अग क्या होता है, कि अब इसमें देखे, यह दूसरा fields होता है, कैसे-कैसे fields में इसको क्या क्या डालना है, तो हमारा columns में डाग क्या डालना है, rows में किसको डालना है, filters में, फिर values, ठीक है, तो क्या होता है, हमको, यह जो names, जितना भी names हो गया, names type का unit, यह सब हम क्या रोज में डालते है, और जो हमारा values टाइप का जैसे price हो गया, यूनित हो गया, तो यह सब को हम क्या करते है, यहाँ पर values में इसको डालनेंगे, तो यह bike को जैसे यहाँ select करके, drag करके, हम यहाँ में लेका जाएंगे इसको ड्रैकर कर करें लेकाय जाएंगे तो सलेकर हैं है यहां टोटल में लेका जाएंगे जा। तो यह देखे हमारा पाइवर टेवल क्रियेट हो चुका है अब देख पा रहा है जैसे यह इसको माइनिस किया तो जैसे बजाज का एक है BMW है यह hero का है ठीक है तो यह hero का है next Honda का है KTM है सुजू की है TVS है तो यह देखें और grand total इस तरह से अगर आप चाते हो जैसे कि मुझे से बजाज का देखना है ठीक है तो बजाज पर क्लिक करोगा आप ठीक है तो एक आम करते हैं इसको सेलेक करके थोड़ा साइड कर लेता है ठीक है तो अब क्या सही रहेगा तो अब जैसे यह बजाज का मोई देखना तो बजाज में यह पलस साइंड पर हम क्लिक करेंगे तो इस तरहसे उसके बाद पर उनिट किसका कतना प्राइस वह आ रहा तो अगर you to be emancip 200 अब्चाते हो कि यह नहीं इना हो वैल्यूज में तो आप इसको सिलेक करोगा देखो यूनिट यहाँ पर यह से दिख जाएगा जैसे बजाज में जैनुवरी में कितना 4 भी खाई है फेवरी में किसे भी खाई है ठीक है फिर मार्च में कितना भी कह अगर आप जैसे इन सब को अगर शिफ्ट भी करना चाहों है यह जो चीज आ है यह इतना है यूनित यहां पर जैसे बजाज में हो गया है फिर नेक्स्ट आप जिसे इसको भटा दो जैसे ब्यम्डब्लव क आपको चेक करना प्लस कर तो जनवरी प्रिपने विकाए आपको धिए पाच तोल प्रास वाई यग या विनिट का कितना प्र तो इस तरह से आपका मतलब सारा का सारा मतलब आपको दीखेगा दीखिए फिर हीरो का अगर देखना है इसको हटा दीजिए इसको हटागा फिर आपको जैसे हीरो का देखना है यहाँ पर हीरो में सिलेक करो हीरो का दिखेगा उसी तरह से होंडा का दिखना है तो होंडा में यह पर क्लिक करेंगे प्लस पे तो होंडा का दिखेगा है इस तरह से मतलब यह एक तरह का पाइवर टेवल बन चुगा है ठीक है तो यह इस तरह का पाइवर टेवल क्रेट कर सकते हैं अब नेक्स्ट इंसर् तो इस तरह साब पहले टेबल को सिलेक्क करोगे, सिलेक्क करोगे क्या रेकमंडेट पाइवट टेवल पर किलिक करोगे। जैसे करोगे, यह सारगे पतलब यह होगा, इसपे रिच दोगे टीक, जैसे एक दोगे यह दिखे का, इसमें कौन कौन सा चैक करने जैसे मुझे बाइक का नीम देखना है तो इस पर सिक कर दो तो सारे बाइक के नहें आजाएंगे next अगर month चाहिए कितना मतलब कितना month में कौन सा बाइक है उस पर सिलक करो तो ये देखो month भी यहाँ इस तरह से सेलेक्ट होगे नेक्स्ट यूनिट चाहिए और देखे जैसे आप इसको चेक करते जाओगे यहां पर रोज में जो आना चाहिए रोज में जो आना चाहिए रोज में जो आना चाहिए वह वैलुज में जो आना चाहिए तो नेक्स्ट में जैसे यूनिट चाहिए यूनिट को यह आ रहे हैं देखो इस तरह से यह पाइवट टेवल कितना अच्छा दिग रहा है जैसे मैंने उसमें बनाया था मुझे अच्छे से नहीं पता तो यह यहां आ गया था यह देखो लुक वाइस भी कैसे ठीक लग रहा और पाइवट टेवल कैटेगरी वाइस भी अच्छ चलते हैं हमारे टेवल से की हम को पहले टेवल लен सर्टेवल से टहरे इसको कोई फ्रम Date ना जैसे नॉर्मल की मुझे घर कोई फ्रमेट Canal eleg style देना इसको क्ली करो ओकी करो यह दो करो यह अलगista बने अब इसमें सब कोई भी style change करते हैं इसके बारे में आपको बता दिया था ठीक है मतलब कैसे क्या क्या करना है इसमें header row total footer जो table जैसे home में मैंने बताया थे कि table के बारे में जो यहां पर जो था इसमें जो format editing insert में मैंने बताया थे कि table को कैसे create करते हैं तो वही same चीज़े इसमें भी ठीक है इसमें भी वही जैसे मैंने किया इसका अलग-अलग category change कर सकते हो ठीक है तो यह था हमारा table के बारे में next हमारा आ जाता है picture देखें पिक्चर के दो टाइप से आप कर सकते हो एक क्या हो गया इस device में से आप चाहो इस device में जैसे मेरे पास कुछ-कुछ जैसे picture से जैसे यह लेता हूं insert कर देता हूं यह दखो यह picture हमारा insert हो गया है थीक, यह picture आ गया, और फिर picture का आपका style और यह, यह सब मैंने home में आप लोग को already बता दिया था, picture को किस तरह से style देते हैं, क्या-क्या ढालते हैं, home का जो हमारा insert, home में जो insert option था, insert option में जैसे picture अड़ करना था, तुछ मैंने आप लोग को सारा चीज में दे दिया था, तो अ कीजिए और उस पे जा करके आप इसको कैसे डिजाइन करते हैं उसके बार में पूरे डिटेल में आपको मिल जाएगा उसमें जाकर देख सकते हैं ठीक है तो यह था पिक्चर को फॉर्मेट करने का नेक्स्ट आपका इंसर्ट में और क्या है जैसे यह पिक्चर यह तो डिव कोई भी चीज टाइप करो, ठीक है, आप सर्च करोगे, सर्च करके या फिर आपका अगर cloud, यह जैसे cloud है, cloud पर अगर आपका कोई save है तो आप cloud से भी direct कर सकते, जैसे मैंने सर्च किया, जैसे bike, यह देखिए, बाइक का यह सारा चीज़ है, तो सपोज मुझे अगर कोई यह चाहिए, यह वाला picture इंसर्ट कर रहा हूँ, जैसे मैं insert पे click करूँगा, यह पहले download होगा, जैसे यह download हो जाता है, यह देखो, यह हमारा download होने के बाद, यह already हमारा picture यहां पर आगे, तो इस तरह साब online भी आप picture insert कर सकते हो, बट पर बाद में जो design करना है, यह compressed picture यह जो भी है, इसके बारे मैं already आपको बता चुका हूँ, आपका जो, मेरा जो, MS Word का insert feature था, उसमें मैंने यह बताया है, तो इसका link में, description में मिल जाएगा, आप चाहिए, जाके देख लीजेए, वहाँ पे, कि इसको कैसे design करते ही, images को, त इसको कैसे save करना है, डिजाइन करना है, exactly same designing part जो भी है, जैसे कि मैंने बताया कि मैंने insert के, जो हमारा insert feature जो मैंने word में बताया था, word में भी जो चीज मैंने बताया है, यहाँ भी exactly same features है, तो मुझे दुबारा repeat करने का जरूत नहीं है, आप home, जो मेरा word का जो, एक जो मैंने वीडियो बनाया, insert का, word में जो insert का वीडियो बनाया, उसमें आप जाइए, तो उसमें आपको पूरा detail में कैसे designing करना है, क्या-क्या looks, कैसे क्या-क्या देना है, सभी feature को कैसे use करना है, उसके बार में मैंने उसमें बताया, आप उस वीडियो में जाकर देख लिजे, तो उस इसमें आपको कैसे डिजाइन करना क्या करना है वो सारा चीज आपको मिल जाएगा तो यह था हमारा शेप next उसी तरह smart art के बारे में भी मैंने अपने जो word है word का जो insert feature है उसमें smart art को कैसे use करना उसके बारे मैं बता है और इसमें कुछ नहीं select करना है select करके आपको जो भी टेबल्स या फिर जो भी आपको आर्ट करना है झालका ऌप इसमें टेक्स डाल सकते हो यह तो यह आपका ते ayet smart ठीक है इसके बार मैंने अस्वार डीटेल में मैंने फिंडियो जो वर्ड का इंसर्ट फीचर इंसर्ट वीडियो है उसमें मैंने बताया है यह था हमारा smart art next screenshot इसके बारा मैं आपको बताता हूँ इसमें screenshot क्या है कि जो भी आपका window है screen clipping आप इस पर click करो तो देखो यह जैसे clip हो यह screen clipping क्या है just यह clip हो गया आप जितना area आप select कर हुए है वह हो करके देखो उतना area का screenshot आपका होगी है यह देख सकते हो इस तरह से उतना area का screenshot यह picture आगी यह एक तरह से capture screen को capture करने के लिए यह था हमारा screenshot ठीक है या फिर आपका अगर available window है आप window पुरा का पूरा window को लेना चाहते है यह जो उसमें क्या था कि जितना area का आप select करोगे उतना का screenshot होगा यह जो मैंने लिया पुरा का complete window का मेरा screenshot हो यह देख रहे हो आप लोगों को दिखाए देख देरा कि यह पूरा का window का यह जो है यह पूरा निई जितना मैंने select किया था उसका बस screenshot है तो तो इसके इंसोर्ट में दो टाइप था, दो दरगा, ठीक है, तो ये था हमारा illustrations, ओके, next आपका add-ins, add-ins क्या बहुत सारा add-ins होता है, जो paid होता है, कुछ-कुछ free होता है, तो ये मतलब आपका जो है, Microsoft की तरब से होता है, तो आप जैसे कि word में इसके बार में भी मैंने बताया है, कि add-ins, जैसे search का था, और जैसे, क्या wikipedia का था, तो इस तरह से आप अलग-अलग add-ins है, तो आप add-ins जो चाहिए, आप यहां में से, इसमें से ले ज़कते हो, ठीक है, इसके लिए internet connection चाहिए होगा, ठीक है, यह सारे चीजों को मैं पहले clear कर लेता हूँ, तब आप लोगो अच्छे से बता पाऊंगा, ठीक है, तो चलिए, यह आप यह जो हमारे table है, इसको पहले select कर लेता है, table को select कर जिए, करने के बाद आपको जगर चार्ट चाहिए, ठीक है, यह recommended chart, तो recommended chart पर आप जैसे जैसे select कर सकते हो, ठीक है, उस तरगा chart आपको, आपको जो चार्ट चाहिए उसके लिए, all charts यहाँ पर देखे, कितना सारा chart है, इसमें templates है, recent है, columns wise है, फिर pie chart है, line वाला है, bar chart, बतलो अलग-अलग जो भी chart है, आप जो चाहिए, आप उचार्ट यहाँ पर select करके, okay कर दो, जैसे आप okay करोगे, यह देखो, उस चार्ट बन के आजागा, जैसे मेरे, यह February, March, January का जो था, sales था, जो भी था, यह अलग-अलग bikes का, इस तरह से एक chart बन के आजागा, ठीक है, यह था हमारे chart के बारे में, और इसी में जैसे chart में यह बहुत सारा, यह देखे, आपका pie chart थ जैसा चाहिए आपको, आप उस तरह का chart ले सकते हो, यह chart जैसे चाहिए, यह chart, तो जो chart चाहिए, आप यहाँ पर से ले सकते हो, ठीक है, तो यह सब था chart के बारे में, उसके पर एक table चाहिए होगा, आपको, वो table लेके आपको, यह insert पर जाता है, sheet one, ठीक है, तो वो table चाहिए होगा, ठीक है, table लेकर के, टेबल को select करके, आप जो chart पर click करोगे, वो chart आपका बन जाएगा, ठीक है, इस तरह से आप chart create कर सकते हो, अलग अलग chart, ठीक है, next हमारा यह pivot chart, यह pivot chart ऐसा है कि इसके लिए हमको pivot table चाहिए, without pivot table के, आपका जो यह chart create नहीं होगा, तो यह हमारा pivot table है, ठीक है, यह pivot table को हम पहले select कर लेंगे, यह select हो चुगा है, next हम चालते हैं, pivot chart, यह pivot chart, इसमें भी देखे, अलग अलग chart है, अब जो चाहिए, जैसा chart चाहिए, तो जैसा पाई में चाहिए, यह line में चाहिए, यह chart चाहिए, इस तरह से हम pivot chart create कर सकते हैं, बट इसके लिए हमको pivot table का जरूरत होगा, ठीक है, तो चाहिए, इसके लिए हमको एक table चाहिए, बिदाव table के हम chart नहीं बना सकते हैं, तो जो भी हमारा table है, उसको एक graphical representation हम जो देते हैं, तो उसको हम actually chart बोलते हैं, तो वही charts को उसके लिए हम table हम बनाएंगे, table को select करके, बस हम chart पर click कर देंगे, जो design आपको चाहिए, जिस तरह का chart चाहिए, आप select कर लो, आपने आप यह chart create हो जागा, ठीक है, तो यह था हमारा chart के बारे में, next था आपका 3D map, map पर click करेंगे, open 3D map, ठीक है, इसमें क्या गया है, अच्छा, उसके तब जाके आपका, यह 3D map जो है, यह काम करेंगा, ठीक है, तो रुकिए, यह थोड़ा time लेरा, आप, just थोड़ा wait कीजिए, देखते हैं क्या होता, और हाँ, इसके लिए आपको internet connection का जरूरा थे, without internet connection, यह आपका काम नहीं करेंगा, ठीक है, तो यह हमारा enable हुआ है, कि नह देखते हैं, अभी तो थोड़ा, नहीं work कर रहा है, एक second कुछ, यह देखिया, जैसे मैंने उसको enable किया, यह 3D chart हो गया, जो भी है, आपका यह 3D chart जो है, देखिया, यह map वाला जो भी है, जिस तरह साप globe वाला एक है, तो यह, यह हमारा, यह map आप इस तरह से डाल सकते हो, ठीक है, यह था हमारा map वाला, इसके लिए यह add-ins ज़रूरी था, ठीक है, वो add-ins था, वो था 3D tour वाला, ठीक है, तो यह था हमारा map, तो map इस तरह साप add कर सकते हो, अगर आप इसमें चाहते हो, तो add हो जाएगा, next आपका sparklines, ठीक है, इसके लिए आपको एक particular कुछ select करना पड़ेगा, जैसे, suppose पर यह select कर लिया, ठीक है, यह, suppose इतना मैंने select कर लिया, ठीक है, select करके फिर उसके बाद हम lines पर click करेंगा, इस पर range देना पड़ेगा, ठीक है, जैसे आप range दे देते हो, ok कर दो, यह देखो, अपर different, यह कह है, high points दिखाना है, तो high points दिखाओ, low point जैसे इस तरह से chart, फिर navigate point, first point, last point, इस तरह से आपका यह बनेगा, ठीक है, उस तरह से column बाला, column wise इस तरह से आप किस तरह से यह अलग-अलग color में, ठीक है, फिर win और loss का जैसे है, win और loss का भी जैसे यह चाहिए, तो different, different यह है, ठीक है, तो यह सब चीज़े आपको, आप पर्टिकुलर एक जो table है, पर्टिकुलर एक जो अब select किये हो, area को, तो यह actually एक तरह से यह पतलब आपको दिखाने के लिए, कि मतलब कौन सा loss पे है, profit loss इस सब को चीज़, अगर आपको एक graph के type में दिखाना है, तो इसके लिए यह spark lines आपका use होता है, ठीक है, तो इस तर win और loss का आपको दिखाना है, तो इस तरह से आप इसमें select करके आप दिखा सकते हो, ठीक है, तो यह था हमारा spark lines, ठीक है, next आपका आता है filter, एक second पर इसको हटा देते हैं, चलिए, अब filters पर जलता है, ठीक है, तो filters के लिए हमको सब सब पहले क्या है, यह slice, ठीक है, slice चाहिए होगा, slice कब यह actually हमारा pivot table पर work करता है, ठीक है, यह pivot table के लावा किसी और चीज़ पर काम नहीं करता है, जैसे यह pivot table आप select कर लिए हो, इसमें क्या होता है, जैसे हमारा जो भी है, उनको slice करना है, जैसे pivot table आगया यह page पर, इसमें आप कौन-कौन सा दिखाना है, जैसे मुझे bikes चाहिए, month-wise चाहिए, और जो भी है, total price मुझे दिखाना है, जैसे सपोज यह 3 मुझे लेना है, ठीक है, जैसे करोगे तो अलग-अलग यह slice open हो जागी, यह देखो, ठीक है, आप सब करोगे तो सब का सब चार, जो 5 था, 5 को 5 खुल जाता था, अब क्या मुझे सिर्फ बजाज का अगर मानले, suppose मैंने select करता हूँ, जैनवरी, फेबररी और मार्च मेरा total price कितना हुआ है, total price अगर मुझे देखना है, तो यह मार्च में कितना हुआ था, सब है मार्च का अख्तरना हुआ है, यहिर्अट होते जा रहा है, यह देखो, सलाइस में आपर है, इसे पीछे हरा चाहिए, इसको आगे करना है, तो bring forward करोगे तो यह आगे हो जाएगा ठीक है फिर sand back करोगे तो वो back चला जागा ठीक है तो और यह जैसे यह वाला जैसे सबसे उपर है नहीं मुझे price को सबसे नीचे करना है यह back कर दिये एक और back कर दिये यह month को मुझे back करना bike को उपर करना इसको front कर दो तो इस पर select यह इसको जैसे यह वी टॉप पर आ गया उसके बाद यह आया फिर यह सबसे last है तेक पा रहे हो इस तरह से फिर select pen है ठीक है select pen में जिसको आपको display कराना है जिसको hide कराना है यह सब आप कर सकते हो ठीक है यह आपका pan था तो इस तरह से यह आपका work होता है ठीक है यह तो यह हमारा जो पाइवट टेवल है इसको सेलेक करते हैं नेक्स्ट हमारा जो पार्ट आता है वो टाइम लाइन जाता है ठीक है एक से कि नेक्स्ट चलता है तो टाइम लाइन क्या है इसमें अक्शुली डेटा मॉडल्स चाहिए ठीक है इसके लिए क्या चाहिए ना मतलब एक अलग-अलग नेटवोक्स चाहिए और अलग-अलग आपका डेटा चाहिए ठीक है तो यह हमारा इसके बारे में जो है इसके बारे में आपको किसी और दिन बताऊंगा ठीक है इसके लिए एक्चुली बात यह है कि इसके लिए पाइवट टेवल और चार्ट सही है ठीक है तो तब जाकर यह वर्क करेगा ठीक है ठीक है तो इसमें कुछ प्राब्लम है तो इस टाइम लाइन के बार में मैं आपको बात बताऊंगा ठीक है तो नेक्स्ट आपकर जो पार्ट आता है वो तरह lang princ यह यह किसी बीडिया में किसी रेलगा करतें तॉम्तलाग आपके पास जो भी आपलिकेशन जो भी पिक्ट्र जो भी जिसको आपको ओपन करना है suppose जो भी है जैसे मान लिया मुझे यह result को open करना है ok कर दिये actually sorry यह सब था इसलिए पूरा complete एक link बन गया मुझे यहां नहीं मुझे इस पर एक चाहिए वो link ठीक है suppose मुझे वो result का चाहिए result पर click कर देता हूँ ok कर देता हूँ यह देखिए यह बन गया इस पर जैसे मैं click करूँगा तो वह एक link बन गया आप देखिए यह मेरा result का जो टीवल है यह open हो गया तो इस तरह से आप यहां पर link create कर सकते हैं यह एक तरह का hyperlink है ठीक है तो यह था हमारा hyperlink है next है हमारा text text किया है na text box है header है word art है signature है फिर object है ठीक है इसको अगर move करना चाहओ complete को नहीं कर सकता हूँ उसके लिए टेक्स बोक्स के पर्टिकुलर एक text box अगर मैं create करता हूँ ठीक है यह देखो यह text box create हो गया इस पर मैं कितना भी लिखूँ मतलब पुरे पर्टिकुलर एक यह की type का हो जाएगा ठीक है और फिर क्या आना मैं इसको move कर सकता हूँ रोटेट कर सकता हूँ जो करना कर सकता हूँ यह तरस एक text box बन गया ठीक है तो यह हमारा था text box चलो इन सब को हटा देता है next चलते हैं हमारा next क्या था हमारा इसमें header and footer तो header footer जैसे कि आपको पता है कि header footer generally हमारा heading में कुछ अगर हमको देना है आप जैसे suppose माल लिया कुछ लिख देता हूँ यह आप बाइक यह था header हमारा next मुझे अगर चाहिए कि नहीं मुझे footer में कुछ चाहिए जैसे footer पर जैसे general bikes जैसे general में लिख देता हूँ ठीक है यह सेम चीज़ जैसे हर एक पर आएगी जैसे जिस जिस पर मैं आऊँगा हर एक header footer जो भी page पर मैं select करूंगा वो header हर एक का header footer में आएगा ठीक है तो यह क्या था ना जो views में आप यहां पर यह जो layout से पेज layout में जो आपका है इसमें यह layout जो है आपका यहां पर देख पा रहे हो page layout इसमें आप click करोगे तो आपको यह दिखेगा header footer या फिर अगर आपको यहां print में देखोगे प्रिंट करोगे तो print preview में देखेगा यह दिखेगा यह जेनरल ठीक है नीचे जंडल तो header और यह footer इस तरह साब print preview में header footer डाल सकते हो यह था हमारा header footer इसको अगर नौर्मल करना है तो normal क्लिक कर दो तो यह normal हो जागा ठीक है तो यह हमारा जो था यह था header footer का बाद नेक्स चलते हैं हमारे क्या word art, अगर आप कोई word art, कोई मतलब इसी design में आपको कोई text लिखना है, ठीक है, तो इस तरह साप यह word art का use कर सकते हो, और यह सारे जो भी general features है, इस सब तो के बारे मैंने पहले ही आपको बताया है, क्या design करना है, कैसे करना है, तो इसके बारे मैं अ वीडियो देखा होगा, आप लोग को पता होगा, अगर नहीं देखा होगा, तो उसका link मेरे description में मिल जाएगा आप चाहिए, और उसमें देख लिजे तो उसमें आप लोग को पता चाहिए, कि कैसे करते हैं, ठीक है, तो यह था word art का, ठीक है, next अप का part है, यह हमारा signature, इस signature service जो भी है, ठीक है, या फिर यह online हो गया, next अगर आपको चाहिए कि, यह Microsoft Office का चाहिए, जैसे किसका चाहिए, आप नाम लिख दो, ठीक है, जैसे अर्मान हो गया, next चाहिए कि क्या है वो बंदा, manager है, ठीक है, फिर email address भी आप डाल सकते हो, okay कर दो, तो यह देखो, अर्मा picture डाल सकते हो, ठीक है, next आपका क्या है, object, object के लिए क्या pictures चाहिए होगा, ठीक है, अलग-अलग, मतलब objects में क्या है न, आप जो भी चाहते हो, कोई भी अलग app आप इसमें add कर सकते हो, जैसे मान लिए, suppose मैं, एक, paint भी समझ, दिजिए, मैं कुछ लेता हूँ, यहां पर बहुत सार जैसे अप्लिकेशन से, ठीक है, इसे यह document, word document जिसमें open करता हूँ, ठीक है, इससे क्या होगा न, तो मेरा जो यह है, यहां पर एक word document open हो जाएगा, ठीक है, word का यह document open हो गया, इस पर मैं कुछ भी लिखता हूँ, लिख के, इसको यहां पर जैसे select करता हूँ, यह document जो है, जो भी मैंने वहां पर लिखा था, वो सेम चीज हमारा यह यहां पर आगे, एक्सल पर एड़ हो गया, यह सिप यह नहीं, आप इसमें बहुत सारे भी चीज़े कर सकते हो, जैसे, यह जैसे, एक्रोबेट document है, ठीक है, जैसे, वो वाल application, मतलब जो जो application आपको वहां पर add है, मतलब दिख रहा है, वो application आप open कर सकते हो, जैसे, यह सारे जैसे application, जो भी तो यह था हमारा object का feature, next चलते है, next है हमारा equation, equation और symbols जो है, यह actually mathematical formula है, suppose अगर कोई particular mathematical formula चाहिए, कि मैंने word में हम मैंने पहले ही बताया था, word में भी यह equation और symbols था, इसके बार मैंने पूरी अच्छी तरह से explain किया है, तो इसमें मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, जैसे करेंगे, तो यह equation आजाएगा, अब क्या इस पर जैसे value डालना है, जैसे x, x के जगा पर जैसे माल लिया, मैं just to t डालना चाहता हूँ, ठीक है, एक के जगा कुछ, यह power के जगा पर मैं जैसे n का power, directly हम इस पर keyboard, जैसे keyboard पर लिखेंगे, तो type करेंगे तो इसा नहीं आएग इस तरह से आप मतलब यह equation आप add कर सकते हो, ठीक है, उसी परकार से symbols, symbol में आपको जो भी symbol चाहिए, आप यहां से select कर सकते हो, ठीक है, आप insert करो गया, insert करते ही आपका, वो insert हो जाए, जैसे यहां पर, जैसे क्योंकि मेरा cursor यहां पर था, तो इसलिए यहां पर insert हो गया, ठीक है, तो यह जो part था, यह हमारा था, insert का part, ठीक है, इसको अगर हटाना है, तो जैसे select कर गा, अप delete कर दो, तो यह हट जाएगा, यह भ बस इतना ही, I hope कि मैंने आज जो भी आप लोग को बताया है, आप लोग को समझ में आ चुका होगा, और अगर आप लोग को समझ में कुछ नहीं आ है, कुछ doubt आया है, तो प्लीज मुझे comment कीजिए, मैं comment में आप लोग को उस doubt को clear करूँगा, और major doubt हो आता है, जैसे कि मैं ह गुड़े दोस्तों, गुडबाई